Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के क्लास में हम लोग बात करेंगे कि दो projectile motion किस हालात में एक दूसरे से कोलाइड करते हैं, है कि नहीं। अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है हमारे लाइफ में। तो मान लीजिए कि अगर चाइना कहीं से मिसाइल इंडिया के ऊपर छोड़ने लगा, ठीक है, तो अगर चाइना मिसाइल लॉन्च कर रहा है तो वो भी एक projectile motion होगा। अगर आप समझने की कोशिश करें तो मान लीजिए ये लॉन्चिंग पैड हो गया चाइना का और यहाँ से उसने मिसाइल छोड़ा है और ये हमारा लैंड हो गया, तो उसकी मिसाइल ऐसे आ रही है। पर इंडिया के पास भी अब इतने आधुनिक हथियार हैं कि वो इनकी मिसाइल को, मेड इन चाइना मिसाइल को हवा से हवा में ही मार सकता है। तो इंडिया को भी अपना मिसाइल ऐसे लॉन्च करना होगा कि जो मिसाइल जाके इसको यहीं पे क्या कर दे, क्रश कर दे, या यहीं पे इसको क्या कर दे, बर्बाद कर दे, है ना। तो अगर ये सिनारियो देखा जाए तो ये ऐसा सिनारियो हो गया कि किसी ने यहाँ से लॉन्च किया है और किसी ने यहाँ से लॉन्च किया है। तो ये जो सिनारियो है हमारा, ये सिनारियो कहलाता है कोलिजन ऑफ टू projectiles. अब सोचो अगर यहाँ पे क्या हो कि थोड़ा सा मिस कर जाए, है ना, तो फिर ये नुकसान पहुंचा सकता है, यस और नो। ऐसे ही अगर हम बात करें आध्यात्मिक वाले चीज़ों से, तो रामायण में, महाभारत में आपने देखा है, अगर आप, अ, माइथोलॉजिकल सीरियल्स देखते हैं तो यहाँ से प्रभु श्री राम ने एक तीर फेंका है ऐसे, है ना, यस और नो, और यहाँ से रावण का तीर आ रहा है, यस और नो, ये राम है और यहाँ से रावण अपनी तीर फेंक रहा है, ठीक है। अच्छा, दोनों लोगों की तीर आकर के ना एक जगह यहाँ पे लड़ती थी और यहाँ पे विस्फोट होता था, यस और नो। तो आखिर वो कौन सा एंगल था, क्योंकि अगर आप बो से किसी चीज़ को छोड़ रहे हैं तो वो भी projectile motion ही हुआ, है ना। तो आखिर कैसे वो लोग ऐसे लक्ष्मण जी छोड़ते थे, उधर से मेघनाथ छोड़ता था, यस और नो। तो ये जो चीज़ें हैं ये कैसे आकर के कोलाइड करती थी, दोनों तीर आके एक जगह कोलाइड करते थे। तो ये जो सिनारियो है हमारे, इन्हीं सिनारियो को कहते हैं condition for collision of two projectiles, ठीक है। तो आइए समझते हैं कि इन सभी के पीछे फिजिक्स और मैथ्स क्या है, कैसे हम इनको डील कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको सारी सिनारियो क्लियर हो गई होगी। तो आइए सेशन को शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लें, ठीक है। तो अगर हमको समझना है कि दो प्रोजेक्टाइल कैसे कोलाइड करती है, तो सबसे पहले हमको एक, अ, दो प्रोजेक्टाइल्स चाहिए। तो लेट अस सी, ये हमारा हो गया सरफेस और यहाँ से यहाँ की जो दूरी है वो हो गई डी, ओके। अच्छा, यहाँ से एक प्रोजेक्टाइल फेंक रहे हैं हम you one से और एंगल इसका है थीटा वन। दूसरा प्रोजेक्टाइल हमने फेंका you to से और एंगल इसका है थीटा टू, ठीक है।
अब इन दोनों प्रोजेक्टाइल का जहां पे क्या हो, कोलिजन हो, तो यहाँ पे क्वेश्चंस कैसे फ्रेम होते हैं। मान लीजिए कि ये प्रोजेक्टाइल ऐसे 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 चल रहा है और ये प्रोजेक्टाइल ऐसे ऐसे चल रहा है। मान लीजिए ये दोनों यहाँ पे कहीं क्या करते हैं, कोलाइड कर लेते हैं। समझ में आ रही बात? एक पार्टिकल हमारा यहाँ पर है, एक पार्टिकल वह हमारा यहाँ पर है। यहाँ पे क्या हो रहा है, दोनों का कोलिजन हो जा रहा है, दोनों का कोलिजन हो रहा है। तो देखा जाए तो प्रोजेक्टाइल को जब हमने फेंका था तो एक, एक जगह बन रही है यहाँ से यहाँ तक जो कि एक्स कहलाएगी, और ये एक हाइट है जिसको वाई कहेंगे। तो जहाँ पे कोलिजन हो रहा है उसका कोऑर्डिनेट क्या कहलाएगा, एक्स कॉमा वाई। समझ में आ रही बात? अब कभी-कभी क्वेश्चन में आपसे पूछता है कि जिस जगह कोलिजन हो रहा है उसका कोऑर्डिनेट बताइए, पक्का बात। अच्छा, कभी-कभी पूछता है कि कोलिजन कितने टाइम पे हो रहा है, तो यहाँ पे मान लेते हैं टीसी क्या है, टाइम ऑफ कोलिजन, ठीक है। तो कभी-कभी ये भी पूछ लेता है। अच्छा, कंडीशन क्या है, theta one, theta two, U one, U two कैसे लिया जाए कि दो प्रोजेक्टाइल कोलाइड कर जाएं। तो इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में हम आज बात करेंगे। तो आइए पहले थोड़ा सा कंपोनेंट कंपोनेंट खेल लेते हैं। तो अगर इस तरफ हम देखें तो यहाँ पे हमको मिलेगा U one cos theta one, ऊपर की तरफ मिलेगा U one sine theta one, इस तरफ कंपोनेंट मिलेगा U two cos theta two और इस तरफ मिलेगा U two sine theta two. मतलब ये हुआ कि अगर x में मोशन हो रहा है तो दोनों की वेलोसिटी एक दूसरे के अपोजिट है, और अगर y डायरेक्शन में मोशन हो रहा है तो भी दोनों की वेलोसिटी एक ही तरफ है, मतलब पॉजिटिव y की तरफ है। अब बारी आती है एक्सिस की। तो जब कभी भी हम फिजिक्स को सॉल्व करते हैं तो हमको थोड़ा सा एक्सिस का ज्ञान होना चाहिए। अब जाहिर सी बात है ऊपर वाले की तरफ हम पॉजिटिव लेंगे, इस तरफ पॉजिटिव लेंगे, इस तरफ नेगेटिव और नीचे की तरफ भी नेगेटिव लेंगे, ठीक है। यहां पर <clears throat> अगर बात करा जाए कि कोलिजन जो हो रहा है उसका कंडीशन क्या है, तो अगर कोलिजन होगा तो कोलिजन होने के लिए क्या चीज़ें जरूरी हैं। जरूरी चीज़ ये है कि दोनों पार्टिकलवा को एक खास टाइम पर एक ही जगह होना पड़ेगा। दोनों पार्टिकल एक खास टाइम पर एक ही जगह होंगे। जैसे मान लीजिए मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, मान लीजिए कि मेरे को और आपको मतलब कहीं पे मिलना है, मान लीजिए कैंट, वाराणसी कैंट पे मिलना है। तो वाराणसी कैंट पे मिलना है तो मैंने बोला है कि पाँच बजे शाम को मैं वाराणसी कैंट पे रहूँगा, तुम भी पाँच बजे शाम को वाराणसी कैंट पे आ जाना, तो हम लोगों की मुलाकात हो जाएगी। समझ में आ रही बात? अब सोचो, मान लो मैं वाराणसी कैंट पे हूँ पाँच बजे और जो दूसरा बंदा है वो कहाँ है, दुर्गा कुंड है, है ना, मस्त घूम रहा है वो उधर।
अस्सी घाट वगैरह जो भी किनारे है वहाँ पे गंगा जी का, वहाँ पे वो घूम रहा है, तो कभी भी हमारी मुलाकात हो सकती है? नहीं हो सकती। हम उस सेम टाइम पे हम कहीं हैं वो कहीं हैं, तो कभी भी ऐसे मुलाकात नहीं होती। तो होना क्या चाहिए, दो मेजर कंडीशन बन रहे। कभी भी अगर ऐसे मीटिंग वाले क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे वो वन डायमेंशन का हो टू डायमेंशन का हो, तो आपको ध्यान रखना है दो चीज़ों पर। कॉन्सेप्ट इसका यही है, टाइम जो है सेम होना चाहिए दोनों के लिए और डिस्टेंस भी सेम ही होनी चाहिए, यानी सेम पोजीशन सेम टाइमिंग, तभी दोनों की मुलाकात होगी। समझ में आ रही है बात? तो आइए फाइंड करते हैं। तो अगर देखा जाए तो जब ये दोनों टकरा रहे होंगे तो दोनों की हाइट सेम होगी, यस और नो? तो दोनों की हाइट सेम होगी, तो आइए इक्वेशन लगाते हैं। तो जब हम इक्वेशन लगाएंगे तो यहाँ लिखेंगे y one is equal to, मैं वन के लिए लिख रहा हूँ, यू वाई वन टी, अब टी क्या है, टाइम टी सी है हमारा, प्लस हाफ ए वाई और टी सी का स्क्वायर। यहाँ पर हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड एक एक्सेलरेशन है जो वो क्या है, जी है, और एक्स डायरेक्शन में कोई भी एक्सेलरेशन नहीं है। ध्यान देने वाली बात, क्योंकि कोई भी फोर्स नहीं है, फोर्स यही तो लग रहा है जो वेट जैसा लगता है। अब यहाँ पे रखते हैं तो इक्वेशन बन जाएगा y one is equal to U one sine theta one T C minus लिख रहा हूँ हाफ जी टी सी का स्क्वायर लिख रहा हूँ, ठीक है। इक्वेशन फर्स्ट बन गया। ओके, इक्वेशन सेकंड लिखने के लिए अब डायरेक्ट लिखूंगा, यहाँ पे दूसरे का ले लूंगा U two sine theta two T C minus half g T C का square. This is equation two, this is equation second और two. Now for collision, for collision क्या होना चाहिए, तो कोलिजन के लिए होना चाहिए वाई वन बराबर वाई टू होना चाहिए, तो बराबर करते हैं U one sine theta one T C minus half g T C का स्क्वायर बराबर U two sine theta two T C minus half g T C का स्क्वायर। देखा जाए तो ये और ये गयो, बचा है U one sine theta one into T C U two sine theta two into T C. T C ने टी सी को कैंसिल किया तो क्या बच गया, U one sine theta one is equal to U two sine theta two. This is nothing but the condition for collision of two projectile. अगर एंगल में और वेलोसिटी में ये रिलेशन एग्जिस्ट करता है तो दोनों प्रोजेक्टाइल वा कोलाइड करेंगे। समझ में आ रही है बात? अब समझना है, एक तो हमारा ये फार्मूला बन गया, ठीक है जी। चलिए जी, दूसरा फार्मूला अगर हम देखें कि टाइम कैसे निकालेंगे सर, तो अगर एक्स डायरेक्शन में आप देखिए तो एक्स डायरेक्शन में रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट है, ये इस तरफ जा रहा है, ये इस तरफ जा रहा है, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, x is equal to V T लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो वेलोसिटी लेंगे वो रिलेटिव लिया जाएगा, तो अगर इसको पॉजिटिव लिखेंगे तो इसको नेगेटिव लिखेंगे। अच्छा, तो निकाल लेते हैं velocity of one with respect to two, किस डायरेक्शन में भाई, किस डायरेक्शन में, एक्स में, तो क्या आएगा ये ये आ जाएगा U one cos theta one minus और ये माइनस के साथ plus U two cos theta two, ये बन गया। अच्छा, एक्स की जगह क्या है, पूरा डी डिस्टेंस लेंगे तो टी टी सी हो जाएगा। यहाँ पे हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं हम, हम लिख सकते हैं डी अपॉन, देखो टी सी निकालना है तो एक्स बाई वी करना पड़ेगा, तो वी रिलेटिव क्या हो जाएगा बच्चों, डी हो गया, ये हो गया U one cos theta one plus U two cos theta two. इस फॉर्मूले से आप आसानी से क्या निकाल सकते हैं, तो इससे आप निकाल सकते हैं टाइम ऑफ कोलिजन, कितने टाइम पे कोलिजन हुआ है। अब बारी आती है कि एक्स कैसे निकलेगा, तो एक्स निकालने के लिए देखो ये जो है हमारा, किसी एक की वेलोसिटी ले लीजिएगा, इसकी वेलोसिटी ले लेंगे, निकाल देते हैं एक्स क्या होगा। तो एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा, कितने टाइम तक चला है, तो यहाँ हो जाएगा U one sine theta one और यहाँ पे टी सी, ये बन गया एक्स। वाई निकालने के लिए आप इन दोनों में से किसी भी इक्वेशन को यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से आपको वाई मिल जाएगा। जैसे ही टाइम ऑफ कोलिजन मिलेगा आप इसमें भर देंगे तो आपको एक्स और वाई दोनों मिल जाएगा। I think यहाँ पे दिख नहीं रहा है, लेट ओके दिख रहा है। तो वाई निकालने के लिए आप इक्वेशन लगा सकते हैं, अ, वाई के लिए आप इक्वेशन वन ले ले सकते हैं या इक्वेशन टू ले सकते हैं, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए आइए अब एक क्वेश्चन के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं सारे कॉन्सेप्ट को, ठीक है। तो आइए देखते हैं, क्वेश्चन लेते हैं, इसके बाद आप फटाफट इसको नोट कर लीजिए। आइए मैं इसको रफ करने जा रहा हूं, ठीक है। चलो आइए एक क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे कि थोड़ा समझ में आ जाए कैसे क्वेश्चन इस पे आते हैं, ठीक है। तो एक बेसिक सा क्वेश्चन लेते हैं पहले। मान लीजिए कि ये हमारे पास स्पेस हो गया कितना, तो हंड्रेड मीटर का, यहाँ से एक वेलोसिटी हो गई फोर्टी मीटर पर सेकेंड की, एंगल ले लिया थर्टी और यहाँ पे हमने you to ले लिया और एंगल क्या है सिक्सटी डिग्री। ये हमारा क्वेश्चन है। मान लीजिए हमको ये सिचुएशन दिया है, कह रहा है find out, find out the value of, value of u such that the both particle collides. Also find टाइम ऑफ कोलिजन। अब आपको क्या बताना है, कितने टाइम पे कोलिजन हुआ है ये बताना है, और क्या कंडीशन होगा ये बताना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो आइए देखते हैं कैसे ट्राई करेंगे। तो सबसे पहले कंपोनेंट कंपोनेंट खेलते हैं। तो इस तरफ इसका कंपोनेंट आएगा 40 कॉस 30 डिग्री, ऊपर की तरफ आएगा 40 साइन 30 डिग्री। सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 20, सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 20 root two, because sorry root three, cos thirty की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो ये हो गया। अच्छा अच्छा इसका भी कंपोनेंट लेना है तो ये हो जाएगा 20 रूट थ्री। अब इसका कंपोनेंट लो तो जाएगा you cos 60 ऊपर हो जाएगा, अच्छा you to है, यू ले लो खाली, यहाँ हो जाएगा you sine 60 degree, ठीक है। अब क्या करना है, कंडीशन फॉर कोलिजन लगाते हैं जैसा हम लोगों ने अभी सीखा है। कंडीशन फॉर कोलिजन, अगर कोलिजन का कंडीशन लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, U one sine theta one is equal to U two sine theta two. तो ज़रूरत तो पड़ती नहीं कंपोनेंट की, पर हम लोगों ने पहले ही ले लिया। You one की वैल्यू 40 थी तो 40 रखेंगे, साइन, अ, कितना हो जाएगा बच्चों, साइन 30 डिग्री। पीछे से बादल भी गरज रहा है बहुत तगड़ा, और यहाँ क्या हो जाएगा, you to की जगह यू है और साइन 60 डिग्री, तो यहाँ हो जाएगा 41 by two is equal to U निकालना है root three by two, two ने टू को मार डाला तो यू कितना हो गया 40 by root three metre per second. अगर बंदा 40 by root three metre per second से इसको फेंकेगा तो दोनों जाके कोलाइड करेंगे, है कि नहीं। अब बात पता करनी है टाइम ऑफ कोलिजन। तो टाइम ऑफ कोलिजन का formula D upon U one cos theta one plus U two cos theta two, है कि नहीं। रखते हैं दोनों की वैल्यूज, आइए रखते हैं। तो जब आप रखेंगे तो डी की वैल्यू है 100 अपॉन you one की वैल्यू है 40 और कॉस थीटा वन हो जाएगा root three by two plus forty by root three और कॉस थीटा सिक्सटी का मतलब होता है हाफ, ठीक है। थोड़ा सा रीअरेंज कर लिया जाए इसको, तो T C is equal to हो गया 100, 2 से कटेगा तो ट्वेंटी रूट थ्री, अभी 2 से कटेगा तो plus twenty by root three. थोड़ा सा सॉल्व करते हैं रूट थ्री, तो ये हो जाएगा 100 by root three, root three multiply होगा तो twenty into three plus twenty और the whole divided by root three, root three ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा 100 into root three divided by sixty और ट्वेंटी, एटी हो जाएगा। तो T C is equal to हो जाएगा रूट थ्री की वैल्यू होती है हंड्रेड इंटू वन पॉइंट सेवन रख लेते हैं आसानी के लिए, जीरो, तो ये हो गया वन सेवेंटी डिवाइडेड बाई इतना, जीरो से जीरो गया, सत्रह बटे आठ, जो भी आपका आएगा नियरली इक्वल टू टू सेकेंड आ रहा है ना, तो यही आपका हो जाएगा टाइम ऑफ कोलिजन। अब अगर आपसे इसी क्वेश्चन में आगे पूछ दे कोऑर्डिनेट्स बताइए, क्या पूछ दे बच्चों, कोऑर्डिनेट्स, तो एक्स कैसे निकालोगे, मान लेते हैं कि यहाँ पे कहीं टक्कर हो रहा है तो ये दूरी एक्स हो गई और ये वाई हो गई, तो कोऑर्डिनेट हो गया एक्स कॉमा वाई। तो एक्स निकालने के लिए क्या करेंगे, एक्स निकालने के लिए देखो ये वेलोसिटी लेंगे U one cos theta one into T C, यहाँ से एक्स निकल आएगा। वाई निकालने के लिए क्या करेंगे, U one sine theta one T C minus half G T C का स्क्वायर, ठीक है। इन दोनों का हेल्प से आप क्या कर लेंगे, कोऑर्डिनेट एक्स और वाई का निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि कुछ खास इस कोलिजन ऑफ टू प्रोजेक्टाइल में पूछा जाता हो, ठीक है। तो हाँ, ये किया जा सकता है कि ये दोनों सेम हाइट पे हैं, इनकी हाइट को बदला जा सकता है, ठीक है। तो वैसे क्वेश्चन किसी और वीडियो में देखेंगे। मुझे उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई हैं, और अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसे ही देखते रहें, सीखते रहें, क्योंकि जब तक सीखने का जज्बा है तब तक जीतने का जज्बा है। That's all for today.